अस्सलामुअलैकुम। Aaj hum aapke sath share karenge kacche aam ka gudamba बनाने की बहुत ही आसान रेसिपी, जो कि बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होता है और बनाने में उतना ही आसान भी है। तो चलिए इस आसान सी गुड़म्बे की रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले अपने पैन में एक चम्मच हम ऑयल डाल देंगे। आप यहाँ पर घी का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। और इसे गर्म होते ही हमने यहाँ पर दो मीडियम साइज़ के कच्चे आम लिए हुए हैं, जिसे हमने लेंथ वाइज कट कर लिया हुआ है, थोड़े मोटे ही कट करे हुए हैं क्योंकि फाइनली इसे बाद में गली जाना होता है। और अब हमें इस आम को फ्राई कर लेना है इस ऑयल में कि थोड़े से इनका जो कलर है वो चेंज हो जाए और ये हल्के से सॉफ्ट हो जाए। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमारे जो आम है इनका कलर चेंज हो चुका है। बस अब हमें इसे प्लेट में निकाल लेना है। तो ये सारे आम अपने प्लेट में निकाल लेंगे और उसके बाद सेम पैन में यहाँ पर हमें वापस डाल देना है दो चम्मच के करीब ऑयल, और ऑयल को हमें गर्म करना है। और ऑयल के गर्म होते ही हम इसमें डाल देंगे चार से पाँच लौंग। लौंग का काफ़ी अच्छा फ्लेवर आता है तो इसको ज़रूर डालिएगा। तो ये हमने चार लौंग डाल दी हैं। इसको थोड़ा सा क्रैकल कर लेंगे कि ये थोड़ी सी चटकने सी लगे। तो जब यहाँ पर हमारी लौंग क्रैकल हो जाएगी तो हम इसमें डाल देंगे एक कप हमने आटा लिया हुआ है, साथ में वन बाई फोर्थ कप सूजी डालेंगे इसमें। और इन दोनों को हमें अच्छा सा रोस्ट कर लेना है कि ये जो सूजी है और आटा है इसका कच्चापन ख़त्म हो जाए, इसमें एक अच्छी सी स्मेल आने लगी, इतना हमें इसे पकाना होता है। तो फ्लेम को मीडियम कर लीजिएगा और आटे और इस रवे को हमें भून लेना है थोड़ा सा। तीन से चार मिनट में ये हमारा भुन जाएगा। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं इसका जो आटा है इसका कलर चेंज होना शुरू हो चुका है। यहाँ पर थोड़ा सा इसे और रोस्ट कर लेते हैं एक से दो मिनट। तो ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर हमारा आटा और रवा दोनों अच्छे से रोस्ट हो चुका है। फ्लेम को ऑफ करते हैं, चलते हैं नेक्स्ट स्टेप पे। नेक्स्ट स्टेप में हमें गुड़ को गलाना होगा। तो ये हमारे पास सौ ग्राम के करीब गुड़ है, हमने इसे तोड़ लिया हुआ है और एकदम साफ़ गुड़ है। अगर आपके पास गुड़ में किसी तरह की इम्प्योरिटी होती है तो फिर आप उसको छान लीजिएगा गलाने के बाद, उसके बाद इस्तेमाल कीजिएगा। तो साथ में हमने इसमें डाल देना है एक कप पानी और गुड़ को गलाना है। तो फ्लेम को हाई कर लेंगे और लगातार चलाते हुए जब तक कि हमारा गुड़ गल नहीं जाता तब तक हम इसको पका लेंगे। गुड़ को पकाते वक्त लगातार चम्मच को चलाते रहिएगा, जिससे कि हमारा गुड़ एक जगह इकट्ठा ना हो पाए और नीचे की तरफ ना लगे। तो दो से तीन मिनट के अंदर हाई फ्लेम पर हमारा गुड़ गल जाएगा। तो देख सकते हैं आप यहाँ पर हमारा गुड़ जो है गल चुका है। इस स्टेज पे अगर आपको लगता है कि आपके गुड़ में किसी तरह की कोई इम्प्योरिटी है तो फिर आप उसको छान लीजिएगा। मेरा गुड़ एकदम साफ़ है तो हम इसे ऐसे ही रहने देते हैं। और अब यहाँ पर जो हमने कच्चा आम फ्राई करके रखा था सबसे फर्स्ट स्टेप में, उसको हमें इसमें ऐड कर देना है और साथ में इसके डाल देना है दो कप पानी। एक कप पानी हमने गुड़ में डाला था और दो कप अभी, जो कि एकदम परफेक्ट है हमारी इस रेसिपी के लिए। तो ये हमारा दूसरा कप पानी भी इसमें गया। अब हमें इस पानी के साथ इस आम को थोड़ा सा पका लेना है, जिससे कि इसमें टेस्ट आ जाए इस पानी में अच्छा सा। तो फ्लेम को हाई कर लेंगे और तीन से चार मिनट में हमारा ये आम जो है पकना यहाँ पर स्टार्ट हो चुका है पानी के साथ, और ये गुड़ और आम का जो सिरप है हमारा तैयार हो चुका है।
तो अब हम इसमें ऐड कर देंगे। यहाँ पर हमने जो रवा और आटे को भून के रखा हुआ था वो हम इसमें ऐड करेंगे। थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे और मिक्स करते जाएंगे जिससे कि लम्स ना पड़ें। इसी तरह से करिएगा, वरना फिर ये आटा इस सिरप में डालने के बाद लम्स पड़ने के बहुत चांसेस रहते हैं। तो फिर ध्यान दीजिएगा कि आपको आटा को डालना है और फटाफट चलाना है। हाथ को बहुत तेज़ी से चलाइएगा जिससे कि आसानी से आपका ये मिक्स हो जाए इस सिरप में। तो देखिए यहाँ पर हम कितनी तेज़ी से अपने हाथों को चला रहे हैं और इसको मिक्स करते जा रहे हैं। इस तरह करना बहुत ही ज़रूरी है, वरना फिर इसमें लम्स पड़ जाते हैं। तो देखिए आप यहाँ पर हमारा जो ये सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो चुकी है और इसमें किसी भी तरह की कोई लम्स नहीं है। बस इस स्टेज पे आकर के हम इसमें दूध ऐड कर रहे हैं एक कप, जो कि हमारे पास हल्का गुनगुना है। ठंडा दूध को मत इस्तेमाल कीजिएगा, वरना फिर आपकी जो प्रोसेस हो जाएगी लंबी। तो इसलिए आपको हल्का गुनगुना दूध इस्तेमाल करना है और इसे दोबारा से मिक्स कर देना है। तो लगातार चलाते रहें और उसके बाद हमारी रेसिपी बन के तैयार हो जाएगी। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर हम जिस तरह से इसे मिला रहे हैं आप भी ऐसे ही मिलाइए। तीन से चार मिनट के अंदर ये दूध अच्छे से सिरप और रवा और आटे के साथ अच्छे से मिक्स हो जाएगा और बहुत ही अच्छा टेस्ट देगा इस रेसिपी को। तो फ्रेंड्स देखिए यहाँ पर हमारी रेसिपी बन के तैयार हो चुकी है, अच्छे से मिक्स हो चुकी है और इसकी कंसिस्टेंसी आप देख सकते हैं। इस स्टेज पे आपको फ्लेम को फटाफट ऑफ कर देना है क्योंकि ठंडा होने के बाद ये और भी थिक हो जाती है। तो I hope friends कि आपको ये रेसिपी अच्छी लगी हो। आप इसे बनाएगा, आपको ये टेस्ट में बहुत ही पसंद आएगी। और अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगती है तो आप इसे लाइक कीजिएगा, अपने फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर कीजिएगा। और अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। Thank you so much.